और जेलन्सकी को लेकर विवाद के बीच अब कादीरफ ने एक बड़ी साज़श के तयारी कर ली है कादीरफ अब अपना चेहरा बदना चाहता है और इसके लिए उसने एक बड़ा कदम उठाया है कादीरफ अगर इसमें काम्याब हो गया तो समझ लीजे पुतिन पूरी दुनिया में राज करेंगे कादीरफ को दुनिया खूखार कमांडर के तौर पर जानती है कहते हैं कादीरफ और उसकी फौच जहां जाती है कोहराम मचाती है मारियो पुल से लेकर डॉनेस्क और लोहांस्क में कादीरफ ने ऐसी लड़ाई लड़ी है कि जैलन्सकी की फौच जान बचा कर भागी है इसलिए कादीरफ बहुत खतरनाक माना जाता है कादीरफ को युद्ध के मैदान में गिध कहा जाता है जो अपने दुश्मन को नोच-नोच कर खा जाता है लेकिन अब कादीरफ अपनी इमेच बदलना चाहता है वो अब अपनी गिद्ध वाली इमेज शोड़ना चाहता है अगर ऐसा हुआ तो युद्ध लड़ने वाला कादिरफ क्या करेगा तो जबाब है कि कादिरफ अब कबूतर बनना चाहता है क्योंकि कादिरफ अब अपनी इमेज एक शांती के दूद की बनाना चाहता है असला किया उसने excited को मानुवाधिकार और शांति कायम करने वाला नायक साबित गिया और को एक मेडल से नवाजा ह। कादिरफ स्का मेरी्टेंट ॥यूमन राइट्स ऐड्वोकेट और छेचन्या मेडल चेचन्या में ये मेडल उसे दिया जाता है जो वहां के लोगों की सुरक्षा करता है चेचन्या के हक के लिए काम करता है लेकिन मारियोपुल को कबरिस्तान में बदल देने वाला और लोहांस में जेलन्सकी की फौज को सिर्फ अपने खौफ से ख़देर देने वाला के बीना चेचन्या में बद्दा तक नहीं हिलता अगर अगर यह कहा जाए कि कादिरफ ने खुद को ही यह मैडल पहनाने का फैसला किया और उसी नहीं यह मैडल खुद को पहनाया है तो यह कादिरफ के साथ ज्यादती नहीं होगी योकरेन युद जब से शुरू हुआ है यह कादिरफ की आदत रही है कि वो हर मोर्चे पर अपनी मौझूद की दर्ज करा के हीरो बनना चाहता है लेकिन दूसरा सच ये भी है कि अपने लड़ने के तौर तरीकों की वज़े से उसकी इमेज एक खुखार कमांडर की बनी है और उसकी इमेज ने पुतिन की इमेज को भी नुकसान पहुंचाया इसलिए कहा जा रहा है कि हाल ही में जब कादिरफ पुतिन से मिला था तो पुतिन ने उसे बातों बातों में सला दे डाली कि वो अपनी इमेज ठीक करें पुतिन जानते हैं कि दुनिया में कादिरफ की इमेज ठीक नहीं है और इस वज़े से कादिरफ की सारी कुरूरता के लिए पुतिन को भी जिम्मेदार ठहराया जाता है इससे पुतिन की इमेज भी डाउन हो जाती है इसलिए युद्ध में कादिरफ की इमेज की वज़ा से पुतिन भी पश्चिमी देशों के टार्गेट पर रहते हैं क्योंकि कादिरफ को दुनिया पुतिन का दाहिना हाथ भी मानती है पुतिन अपनी इसी इमेज से ना सिर्फ परिशान है बलकि इस बारे में कादिरफ को भी बता चुके हैं सवाल है कि इस सुवक्त पुतिन का चेचन कमांडर रमजान कादिरफ कहा है क्या वो किसी सीक्रेट मिशन पर तैनात कर दिया गया है वहीं वैगनर चीफ को लेकर रूस में सवाल उटने लगें और उसकी लोकेशन पर पुतिन 24 गंटे नजर रख रहे हैं कादिरफ ने हाल में पुतिन से एक मीटिंग की कादिरफ बिना किसी को बताए मोस्को गया और वहां पुतिन से एक खुफिया मीटिंग की इस दोरान कादिरफ का चेहरा को छालक नसरा है जैसे कादिरफ का चेहरा सूजा हुआ है लेकिन इसके बारे में कादिरफ ने पुतिन को कुछ नहीं बताए इसमें कोई शक नहीं कि रमजान कादिरफ पुतिन का सबसे बरोसे मंद कमांडर माना जाता है पुतिन कादिरफ की बातों पर आँख बंद करके यकीन करते हैं यही वज़े है कि कादिरफ के गुनाः पुतिन के गुनाः करार दिये जाते हैं दरसल पश्चिन की मीडिया हमेशा ऐसी खबने तलाशती है जिसमें कादिरफ की कुरूरता बहुत साफ साफ नजर आए जेचन लड़ाकों का मारियो पुल पर अटेक और वहाँ योक्रेन के लोगों की हत्याओं से लेकर योक्रेन के सैनिकों के दर्दनाख अंत से भरी कई ऐसी रिपोर्ट है जिसे लेकर कादिरफ ने बोलंड से लेकर अमेरिका तक अपने कई दुश्मन बना लिये हैं वो एक बहुत ही कुरूर कमांडर माना जाता है बश्चिमी देश इसे लेकर पुतिन को घेरने का कोई मौका नहीं चूकते 2007 से चेचन्या की सत्ता समाल रहे कादिरफ का नाम मानवाधिकार हनन, तौर्चर, अपनन और राजनितिक विरोधियों के मौडर को लेकर हमेशा बोलंदी पर रहा है लेकिन दूसरा सच ये भी है कि चेचन्या में उसे 30 राश्टिय सम्मान से भी नवाजा जा चुका है रमजान कादिरफ को मेडल पहनने का शौक सोवियत दौर के लीडर लियोनेट ब्रेजनेव को देख कर चड़ा जिनके सीने पर मेडल ही मेडल होते थे आपको ये जान कर हरानी नहीं होगी कि जिस मानवाधिकार मेडल से कादिरफ ने खुद को नवासा है इससे पहले उसकी माँ और उसके पिता को भी ये मेडल मरोडो परांद दिया जा चुका है इसलिए ये तमगा कादिरफ को क्यों नहीं मिले ऐसा कैसे हो सकता है लेहाजा कादिरफ ने खुद को एक अमन पसंद इनसान बनाने की कोशिश शुरू कर दी है उसका इरादा दुनिया में अपनी अलग पैचान बनाने की है वो योक्रेन योद से अपनी धमक और खौफ पूरी दुनिया में फैला चुका है लेकिन अब वो गिद्ध की जगया कबूतर बनना चाहता है लेकिन कादिरफ उन खून के धब्मों को अपनी वर्दी से कैसे मिटा पाएगा जो उसकी फौज के कारनामों की वज़े से बुतिन तक महुँच चुके है